नमस्कार, BKC GURU CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे FLN worksheet class third गणित सप्ताह 27। स्मार्ट चार्ट। नीचे दिया गया चार्ट बच्चों के पसंदीदा रंगों को बताता है। जैसे रंग यहाँ दिया गया है, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या। हरा रंग पसंद करने वाले दो बच्चे हैं, नीला पाँच, पीला तीन, लाल छः, सफ़ेद चार। नीचे दिए गए चार्ट में चेहरे बनाकर दिखाओ कि कितने बच्चे कौन सा रंग पसंद करते हैं। जैसे एक चेहरा एक बच्चा। देखिए इस तरह से हम यहाँ चार्ट बना देंगे और ये चार्ट में हमने चेहरे बना दिए। हरा रंग दो बच्चे पसंद करते हैं तो ये देखिए दो चेहरे मैंने बना दिया। और इसी प्रकार नीला रंग पांच बच्चे पसंद करते हैं तो ये पांच चेहरे बने हुए हैं। ये देखिए ये बना दिए हमने पांच चेहरे। इसी प्रकार आपको भी बच्चों ये पीला रंग पसंद वाले करने वाले तीन बच्चे, लाल रंग पसंद करने वाले पांच बच्चे और सफ़ेद रंग पसंद करने वाले चार बच्चों के चेहरे बना देना है। आगे है, दिया गया चार्ट किसी शाला के पिकनिक में जाने वाले बच्चों की संख्या को बताता है। कक्षा एक के तीन बच्चे गए पिकनिक में, कक्षा दो के पाँच बच्चे, कक्षा तीन से चार बच्चे, कक्षा चार से छः बच्चे और कक्षा पाँच से पाँच बच्चे पिकनिक में गए। अब चार्ट देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्या है प्रश्न? किस कक्षा से सबसे ज़्यादा बच्चे पिकनिक में जा रहे हैं? किस कक्षा से जा रहे हैं? ये देखिए कक्षा चार से छः बच्चे जा रहे हैं तो यहाँ लिख देंगे कक्षा चार से। फिर आगे है, किस कक्षा, किस किस कक्षा में पिकनिक पर जाने वाले बच्चों की संख्या समान है? समान संख्या देखिए कक्षा पाँच में ये देखिए पाँच बच्चे जा रहे हैं और कक्षा दो से भी पाँच बच्चे जा रहे हैं, तो लिख देंगे कक्षा दो एवं कक्षा पाँच है ना में पिकनिक पर जाने वाले बच्चों की संख्या समान है, में संख्या समान है, पूरा लिख दीजिएगा आप। आगे, किस कक्षा से सबसे कम बच्चे पिकनिक में जा रहे हैं? सबसे कम बच्चे कक्षा एक के जा रहे हैं। कक्षा एक के सबसे कम बच्चे पिकनिक पर जा रहे हैं।
अब आगे समझते हैं, नीचे एक बार चार्ट दिया गया है, उसको पढ़कर समझकर बताइए। ठीक है, यहाँ एक्स अक्ष पर बच्चों के नाम दिए गए हैं और ये वाई अक्ष पर दिए हैं बित्ता की लंबाई। ठीक है, नेहा नेहा के बित्ते की लंबाई कितनी है? नौ सेंटीमीटर है। नौ सेंटीमीटर यहाँ तक आ गया नेहा के बित्ते की लंबाई। शबनम के बित्ते की लंबाई उससे अधिक है, दस सेंटीमीटर है। जॉन के बित्ते की लंबाई कम है, आठ सेंटीमीटर है और सोहन के बित्ते की लंबाई ग्यारह सेंटीमीटर है। तो ये सबके बित्ते की लंबाई यहाँ दी गई है। किसके बित्ते की लंबाई दस सेंटीमीटर है? किसकी है? शबनम की है। तो यहाँ शबनम लिख देंगे। फिर आगे है, नेहा के बित्ते की लंबाई कितनी है? कितनी है? नौ सेंटीमीटर है ना, नौ सेंटीमीटर लिख देंगे। सोहन के बित्ते की लंबाई कितनी है? यहाँ लिखना है आपको। आठ सेंटीमीटर लंबा बित्ता किसका है? आपको यहाँ लिखना है बच्चों। आगे बढ़ते हैं। नीचे एक परिवार में उपलब्ध वाहनों की संख्या का चार्ट दिया गया है। वाहनों की संख्या इस चार्ट के आधार पर एक चित्रात्मक चार्ट तैयार कीजिए। चलिए, साइकिल, वाहन का नाम क्या है? साइकिल। उपलब्ध वाहन की संख्या कितने उपलब्ध हैं? तीन। स्कूटर दो, मोटरसाइकिल चार, ट्रैक्टर एक और अन्य वाहन दो। तालिका चार्ट के आधार पर बार चार्ट बनाइए। तो ठीक है, यहाँ पर हमारे पास ये दी गई है तालिका। अब देखिए, साइकिल उपलब्ध वाहनों की संख्या तीन। तो देखिए हमने यहाँ चार्ट बनाया है। ये साइकिल की संख्या तीन तक है तो ये तीन तक इसकी ऊंचाई कर दिया। स्कूटर दो तक है तो यहाँ दो तक बना दिया। मोटरसाइकिल चार, ट्रैक्टर एक और अन्य वाहन एक। यहाँ पर नंबरिंग कर दिया एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से। तो ये उपलब्ध वाहनों वाहनों की संख्या वाई अक्ष पर और ये वस्तुओं के नाम ये एक्स अक्ष पर हैं। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। दिए गए चार्ट को देखिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फिर से देखिए, हमारे पास अनुपस्थित छात्रों की संख्या वाई अक्ष पर है और सोमवार को तीन छात्र अनुपस्थित हैं, मंगल को कितने हैं अनुपस्थित? दो, और बुधवार को बुधवार को चार, गुरुवार को गुरुवार को तीन और शुक्रवार को शुक्रवार को छः छात्र अनुपस्थित हैं। सबसे अधिक बच्चे किस दिन अनुपस्थित रहे? सबसे ज़्यादा बच्चे छः अनुपस्थित रहे, किस दिन रहे? शुक्रवार को रहे। इसी तरह से बच्चों, आगे ये जो प्रश्न दिए गए हैं, किन दो दिवस में अनुपस्थित बच्चों की संख्या समान है? तो देखिए, सोमवार और गुरुवार को। सोमवार को अनुपस्थित बच्चों की संख्या कितनी है? तो ये तीन है। सबसे कम बच्चे किस दिन अनुपस्थित रहे? तो मंगलवार को रहे। इस तरह से ये खाली स्थान आपको भरना है बच्चों। आगे है, दी गई तालिका को पढ़िए, समझिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। रंग दिया हुआ है, बच्चों की संख्या जो उस रंग के कपड़े पहने हैं। लाल रंग के कपड़े पहने हुए बच्चों की संख्या एक, दो, तीन, चार है। नीला वाले तीन हैं, पीला एक, दो, तीन, चार, पाँच है। हरा रंग कपड़े पहनने वाले दो हैं, जबकि काले रंग का कपड़ा किसी ने भी नहीं पहना, शून्य है। पीले रंग का कपड़ा पहनकर कितने बच्चे आए हैं? तो पीला रंग का कपड़ा एक, दो, तीन, चार, पाँच बच्चे आए हैं। इसी तरह से ये ख नंबर के प्रश्न का उत्तर आपको देना है। एक साला के वार्षिक उत्सव में विभिन्न प्रतियोगिताओं में तीस विद्यार्थियों ने भाग लिया, जिनकी संख्या निम्नानुसार है। फिर से देखिए, चित्रकला में सात, कविता पाठ में आठ, कहानी वाचन में सात, नृत्य में पाँच और गायन में तीन विद्यार्थियों ने भाग लिया। दी गई तालिका के आधार पर चित्रात्मक चार्ट बनाना है। तो फिर से देखिए, चार्ट हमें बनाना है। यहाँ पर आप बनाएंगे चार्ट, नीचे लिख देंगे एक्स अक्ष पर चित्रकला, कविता पाठ, कहानी वाचन, नृत्य और गायन, और वाई में लिखेंगे भाग लेने वाले विद्यार्थियों की संख्या एक से लेकर आठ तक कॉलम बना देंगे, और भी बढ़ा सकते हैं कॉलम आप, और फिर उसे इस तरह से चित्र में दर्शाना है, इस तरह से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। किसी कक्षा के तीस बच्चों से प्रतिदिन स्कूल आने के लिए उपयोग किए जाने वाले यातायात के साधनों की जानकारी एकत्रित कर तालिका बनाई गई है। नीचे दी गई तालिका को ध्यान से पढ़िए, समझिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। क्रमांक है यातायात के साधन उपयोग करने वाले बच्चे। साइकिल उपयोग करने वाले बच्चे कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ऐसे ही इन सभी वाहनों को उपयोग करने वाले बच्चों की संख्या उनके सामने दी गई है। सबसे कम बच्चे किस साधन से स्कूल आते हैं? ये देखिए सबसे कम दिख रहा है, बाइक से सबसे कम बच्चे स्कूल आते हैं, तो यहाँ जाएगा बाइक। इसी तरह से ब, स, द प्रश्न का उत्तर आपको स्वयं इस तालिका का अध्ययन करके देना है बच्चों।
आगे है, पाँच बच्चों ने अपनी अपनी पेंसिल को माप कर यह तालिका बनाई। सोहन की पेंसिल है पाँच सेंटीमीटर, लता की है नौ सेंटीमीटर, गुरदीप की सात सेंटीमीटर, फायजा की बारह सेंटीमीटर और केविन की है आठ सेंटीमीटर। इस तालिका को देखकर बार चार्ट बनाइए। तो इससे भी हमें बार चार्ट बनाना है। बच्चों के नाम हमें इधर लिखना है एक्स अक्ष पर और पेंसिल की लंबाई हमें ऐसे लिखना है वाई अक्ष पर, यहाँ पर लिख देंगे। और फिर यहाँ पर एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर ऐसे करते हुए बारह सेंटीमीटर तक चार्ट को ले जाएँगे या फिर दो दो के पहाड़े के अनुसार भी हम जमा सकते हैं। तो फिर यहाँ पर दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, दस, बारह इस तरह से पैमाना बना सकते हैं। यदि हमारा चार्ट बड़ा जा रहा है तो हम पैमाना छोटा कर सकते हैं। अब यदि हमें नौ को दर्शाना है तो आठ और दस के बीच में नौ है, तो ये देखिए ये लता की पेंसिल की लंबाई नौ सेंटीमीटर है, तो यहाँ से यहाँ उतार दिया और ये ये किसकी पेंसिल हो गई, लता की पेंसिल हो गई, नौ सेंटीमीटर है, ये लता है। उससे पहले कौन था, सोहन था। सोहन की पेंसिल पाँच सेंटीमीटर है, तो चार और छः के बीच में यहाँ पर ये देखिए सोहन की पेंसिल हो गई, कितनी है, पाँच सेंटीमीटर है। इसी तरह से बच्चों आपको भी आगे के नामों को दर्शाना है। फिर है कक्षा तीन के पाँच विद्यार्थियों की पानी की बोतल की लंबाई को मापकर बार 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 चार्ट द्वारा प्रदर्शित किया गया है। बार चार्ट को पढ़कर समझकर निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पानी की बोतल की लंबाई वाई अक्ष पर है और ये देखिए नाम है बच्चों के रेखा, सीबा, पीटर, यासीन और ऋतिक। उनके बॉटल की लंबाइयाँ भी दी गई हैं बीस सेंटीमीटर, बत्तीस, बत्तीस, अट्ठाईस और तीस सेंटीमीटर। सबसे छोटी बॉटल किस विद्यार्थी की है, नाम लिखिए, रेखा की है। सबसे छोटी बॉटल बीस सेंटीमीटर है, रेखा की है। इसी तरह से आगे के इन प्रश्नों के उत्तर आपको चार्ट को देखकर देना है बच्चों। आज की यह क्लास यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।